Welcome friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज हम बनाएंगे besan ki sabji, बिल्कुल गट्टे की सब्जी के जैसे, लेकिन इसे हम कहते हैं बेसन के कतरे की सब्जी। इसके लिए पहले हम कतरा तैयार करेंगे। उसके लिए लेंगे एक कप बेसन, उसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला और एक चुटकी जीरा। पानी से इसे एकदम गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। घोल बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए और गाढ़ा भी होना चाहिए। देखिए बिल्कुल इस तरह से, बिल्कुल ऐसे इसे हम लगातार मिलाएंगे। और अगर आपको लगे तो आप हाथों की मदद भी ले सकते हैं। बिल्कुल मैं हाथों को अच्छे से धो करके उसके बाद इसे अच्छे से मिलाती हूँ। बिल्कुल ऐसा ही गाढ़ा घोल बनाना है। उसके बाद चढ़ानी है गैस पर कढ़ाई। कढ़ाई को गर्म करना है। गर्म करने के बाद उसमें डालना है तेल। तेल को पकने देना है। मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ और ये मस्टर्ड ऑयल मेरे घर का है। लगभग लिया है मैंने एक टेबल स्पून और इसमें जो घोल तैयार किया था वो मैं डाल दूंगी। डाल करके लगातार चलाना है ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना पड़े और ये बिल्कुल अच्छी तरह से पक जाए और खूब गाढ़ा हो जाए। इतना गाढ़ा कि उसे हम जमा करके काट सकें बर्फी की शेप में। देखिए इसे चला रही हूं और ध्यान रखिएगा, गैस धीमी रखिएगा, लगातार चलाते रहिएगा ताकि ये बिल्कुल भी तली में ना चिपके, क्योंकि ये गोल गाढ़ा है तो ये चिपकेगा जल्दी। लगातार चलाना है तब तक जब तक ये पूरी तरह से गाढ़ा ना हो जाए। अब ये गाढ़ा हो ही रहा है, चलाते रहेंगे लगातार। देख सकते हैं कि ये गाढ़ा हो रहा है। हमारा घोल बिल्कुल तैयार है, बिल्कुल गाढ़ा हो चला है और इसे अब हम थाली में निकाल करके बिल्कुल परफेक्टली सेट करेंगे। चक्कू की मदद से बर्फी के आकार में काटेंगे।
पीसेस में बिल्कुल अलग कर लेंगे। देखिए ये कितना थिक है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है। अब इसे फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं और लाइट फ्राई भी कर सकते हैं। और अगर आप ऐसे ही सब्जी बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं। लास्ट में इसको ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर फिर से कढ़ाई चढ़ा रही हूँ, ऐड कर रही हूँ मूंगफली ऑयल। मूंगफली ऑयल बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए। ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, बैड कोलेस्ट्रॉल को ख़त्म करता है और जो हमारी आंखों के नीचे कोलेस्ट्रॉल की मोटी-मोटी परत जम जाती है उसे भी ख़त्म करता है। देखिए मैं यहाँ डीप फ्राई कर रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा क्रिस्पी होता है और मेरे यहाँ बच्चों को बहुत पसंद है। ये फ्राई वाला भी वो एक दो खाते हैं। इसे उलट पलट के बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, कच्चा ना रहे, और हल्के हाथों से करेंगे क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होते हैं। थोड़ा सा भी दम लगाने पर ये टूट सकते हैं। लगातार चलाते रहेंगे और अच्छे से क्रिस्पी फ्राई होने तक इंतज़ार करेंगे, फिर इसे निकाल लेंगे। इसके लिए मैंने मसाला भी तैयार किया है। इसमें डाला है, कढ़ाई में ऑयल डाला है और उसमें लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट डाला है, जीरा का तड़का लगाया है और दो मीडियम साइज का प्याज कट करके डाला है। यहाँ पर मसाला तैयार कर रही हूँ। ये वही बेसन का पानी है जो घोल के लिए तैयार किया था और लास्ट में बच जाता है। इसमें मैंने एक टीस्पून हल्दी डाली है, दो टीस्पून गरम मसाला और तीन टीस्पून धनिया पाउडर डाला है। मेरे यहाँ क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है इसलिए मैं मसाला थोड़ा ज़्यादा ऐड कर रही हूँ। आप अपने अनुसार मसाला इस्तेमाल कर सकते हैं। मसाले को बिल्कुल अच्छी तरह से भूनेंगे, तब तक भूनेंगे जब तक मसाला बिल्कुल तेल ना छोड़ने लगे, बिल्कुल अच्छे से पक ना जाए। देखिए हमारा मसाला बिल्कुल तैयार है। मसाला पकने की यही निशानी होती है कि वो तेल अलग होने लगता है और जो पूरा मसाला होता है वो पूरी तरह से सिमटने लगता है। मसाला पकने के बाद ही इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज के टमाटर लिए हैं जिसे धुल करके महीन महीन चॉप कर लिया है। लगातार चलाएंगे ताकि मसाला बिल्कुल लगे ना और अच्छे से पक जाए। इसके बाद अपनी ज़रूरत के अनुसार आप पानी ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर वही बेसन वाला पानी इस्तेमाल कर रही हूँ जो लास्ट में घोल में बच जाता है। ये पानी मैंने डाल दिया है। आप अपनी ज़रूरत के अनुसार पानी ऐड कर सकते हैं।
ये आप chawal, रोटी किसी के भी साथ खा सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट, लाजवाब होता है। इस करी को अब हम ढक करके पकाएँगे। बिल्कुल अच्छे से उबाल आने का इंतजार करेंगे। जब करी बिल्कुल तैयार हो जाएगी तो लास्ट में हम इन कतरों को, जो हमने बेसन के कतरे बनाए हैं, वो हम इसमें डालेंगे। डाल करके धीमी आंच पर लगभग दो से तीन मिनट तक पकाएँगे ढक करके। उसके बाद बीच में एक बार चलाएँगे, धनिया पत्ती डालेंगे और गर्मा गर्म chawal, रोटी, पूरी सभी के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब है। और हाँ, लास्ट में नमक ऐड करना मत भूलिएगा। और ये ध्यान रखिएगा कि नमक आपने कतरों में भी डाला है, यानी कि आपको यहाँ पर नमक कम ही ऐड करना है, वरना नमक बहुत ज़्यादा हो जाएगा। Thank you for watching.